नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का पाथ फाइंडर पर मेरा नाम है अनिरुद और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिसकेस करने वाला हूँ एक recent development जिसमें की चाइना ने ये घोशना करी है कि वो माउंट एवरेस्ट यानि की दुनिया की सबसे उची पीक के उपर एक border draw करने वाले हैं ये वाला जो border है इसको basically ये लोग separation line कहकर बोल रहे हैं और इसके पीछे का main reason ये है कि कहीं COVID-19 के cases माउंट एवरेस्ट के रास्ते से तिबत के अंदर entry ना कर जाएं तो जानेंगे exactly यहाँ पर ये development क्यूं होई है क्या वज़े है इस पूरी की पूरी च handle पर follow कर सकते हैं सो देखिए basically ये कहानी शुरू इसलिए होती है अगर आप देखें पिछले 2-3 दिनों में नेपाल की जो COVID crisis है वो काफी जादा बढ़ चुकी है नेपाल एक ऐसा देश है जिसकी जनसंख्या जिसकी आबादी बहुती कम है तीन करोट से भी कम आबादी वा जाते हैं तो obviously चिंता का विशे तो बन ही जाता है यहाँ पर आप देखें यह 8 में की news है और इसको cover करने वाला as you can see the logo over here South China Morning Post ने इसको cover किया नेपाल's record jump in cases signals impending crisis तो एक तरफ जहाँ पर नेपाल already एक political crisis से गुजर रहा था because वहाँ पर parties में आपस में बातचीत नहीं हो रह ही है एक दिन में 99,000 के आसपास cases आ रहे हैं अगर आप देखें यहाँ पर यह particular figure है नेपाल की cases suddenly कम होना शुरू हो चुके थे काफी हद तक कम almost यहाँ पर ना के बराबर थे लेकिन अब suddenly cases बढ़ना शुरू हो चुके हैं May 6 May को आप देख सकते हैं 8970 cases सामने आए हैं तो रो न्यूस सामने आ रही है China to draw a separation line on the peak of Mount Everest जैनी कि एकदम peak के ऊपर जाकर के separation line को draw किया जाएगा इसको cover किया है US News ने उसके बाद CNN ने भी इसको cover किया है China to create line of separation at Everest summit and हमारे भारत के Times of India ने भी इसको cover किया है China to create line of separation at Everest summit on the COVID fairs और यह news जस्थ आज सुबह सुबह सामने आई है स सुबह 10 पचे के आसपास की बात है अब यह चीज COVID के साथ किस तरीके से संबन्द रखती है अब देखिए basically क्या हुआ था अगर आप इस चीज को समझें इस map को अगरा भ्यान से देखें Mount Everest जो है आप देख सकते हैं यह एक boundary के ऊपर located है यह वाली जो international boundary है दोस्तो इस है कि Mount Everest का जो दो sides है एक तो है उसकी northern side और एक है उसकी southern side यानि कि आप इस तरफ से भी चड़ सकते हैं और इस तरफ से भी आप Mount Everest को climb कर सकते हैं तो यह दोनो sides हैं लेकिन नेपाल में कई सारे climbers थे जो की already Mount Everest की चढ़ाई करना शुरू कर चुके थे आपको मालुम होगा ग आप इस खबर को देख सकते हैं चाइना ने भी इसको यहाँ पर कवर किया है Global Times में कोमो लांगमा climbers कोमो लांगमा बेसिकली तिबत में या फिर चाइना में Mount Everest का दूसरा नाम है hit by worsening COVID-19 outbreak in Nepal as virus hits top of the world तो COVID-19 के cases जो Mount Everest के climbers थे वहाँ पर भी देखने को मिल रहे थे से 25-30 लोग हैं जो की यहाँ पर COVID-19 positive आ चुके हैं इसी के चलते यह पूरा का पूरा फैसला यहाँ पर चाइना के द्वारा लिया गया है तो over 36 climbers were evacuated from the base camp जो base camp था यानि कि जहां से आपकी एक तरीके से trekking शुरू होती है वहाँ से 30 लोगों को evacuate किया गया था on the Nepali side of the world's highest peak in the recent weeks as Nepal faces a deadly second wave तो Nepal का मैं आपको बता चुका हूँ कि overall पूरा देश भी इस संक्रट से गुजर रहा है और अब यह basically Mount Everest तक भी कहानी पहुँच चुकी है अब इस चीज़ को लेके तिबतियन जो authorities हैं तिबत के जो लोग हैं वो क्या कह रहे हैं तिबतियन authorities ने कहा कि वे basically य the contact between the climbers on the north and the south slopes or at the top ठीक है तो यहाँ पर again इस फिकर को ध्यान से देखिए जो लोग इस तरफ से आ रहे होंगे और जो लोग इस तरफ से आ रहे होंगे वो यह नहीं चाहते कि इस Mount Everest की peak के उपर वो लोग कहीं भी जाके मिलें कहीं भी किसी भी तरीके से उनका आपसी contact बन guiding teams जाती हैं इसमें mountain guides होती हैं यह यहाँ पर dividing lines को setup करने वाले हैं on the summit of the mountain before they allow the mountaineers to start the climb और यह वाला जो statement है यह Tibetan mountaineering association के जो head है उनके द्वारा दिया गया है अभी तक यह clear नहीं हुआ है कि इतनी ऊपर जाकर यह किस material का इस्तिमाल करेंगे separation lines को divide करने के लिए because वो भी एक बहुत ही बड़ा challenging task होने वाला है तो वो चीज़ अभी तक final नहीं करी गई है now यह कोई ऐसी बात नहीं है कि चाइना यह पहली बार कर रहा है पिछले साल की बात है और पिछले साल in fact इसी महीने की बात है April 2020 के आसपास की बात है जब चाइना ने यह दै कर दिया था कि कोई भी foreign national जो वक्ती है वो Mount Everest को climb नहीं कर सकता है because of the virus outbreak आप इस खबर को ध्यान से देख सकते हैं यह एक website है जो कि कई सारे travelers follow करते है Chinese climbers start up Everest ठीक है foreigners band nearly 30 climbers जो है वो शुरू कर रहे थे अपनी चठाई को लेकिन foreigners को यहां पे China ने बैन कर दिया था इसका कही ना कहीं कारण यह भी रहा कि Nepal ने इस बार असल में बहुत जादा permits दे दिये थे तो केवल Nepal ही नहीं दुनिया भर के कई सारे देश हैं जो की tourism के उपर depend करते थे लेकिन tourist industry बहुत जादा खराब तरीके से प्रभावित होई because of the COVID-19 pandemic तो Nepal ने कहीं ना कहीं उस particular loss को compensate करने के लिए कई सारे यहां पर number of permits दे दिये थे नेपाल has issued a record number of climbing permits to try and boost visitors after its tourism industry suffered a devastating blow माना जाता है कि इस साल नेपाल ने लगभग 400 permits दे दिये थे और यह एक बहुत ही बड़ा number है यह देखते हुए कि यहां पर नेपाल में cases जो है वो बढ़ चुके हैं और इतने सारे permits जब दे दिये जाते हैं तो obviously लो लगभग 400 लोग to be very precise 394 लोगों को permit दे दिया गया है तो इसके चलते होता क्या है कि जो base camp होता है वहाँ पर लगभग 1000 लोग एक time पे एकठा होते हैं तो जब यह 1000 लोग एक time पे एकठा होते हैं तो COVID-19 की फैलने की जो probability है वो काफी जादा बढ़ जाती है इसमें foreign climbers होते हैं नेपाली guides होते हैं जो कि इन foreign climbers को साथ में escort करते हैं कई सारे लोग यहाँ पे एकठा हो जाते हैं तो देखना बाकी है कि exactly क्या होगा और चाइना किस तरीके से यहाँ पर इस line को draw करेगा जैसे ही कुछ होगा आपके साथ हम development को share कर देंगे जाने से पहले एक fact आपको फर्चा लग जाता है फिलहाल के वीडियो में इतना ही but I would like to tell you Unacademy combat में आपको हिस्सा लेना नहीं भूलना है using my code and UPSC और जो लोग विजयता होंगे बो लोग यहाँ पर यह particular scholarships को भी ले सकते हैं इसके इलावा हमारी test series चल रही है उसमें भी आपको हिस्सा ले सकते हैं Unac पुराना प्राइस बहुत ही जादा आप यहाँ पे देख सकते हैं पुराना प्राइस 49,500 का था और नया प्राइस विद दी ऑप्शनल केवल 57,500 रुपीज का है इसके उपर भी आप लोग 10% discount ले सकते हैं using my unique code जिसका नाम है अनी UPSC ये code के माधियम से आप 10% और discount ले सकत क्या आप 2